Welcome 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 guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। ये वीडियो वीकेंड स्पेशल होगी तो डिटेल में चीज़ों के बारे में बात करेंगे। banknifty का एनालिसिस ऑलरेडी हम आपको दे चुके हैं, इस वीडियो में हम निफ्टी का एनालिसिस करने वाले हैं। तो banknifty के एनालिसिस के लिए आप वो वीडियो देख सकते हैं, सारे क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स है, क्या मार्केट का आगे व्यू है, वो उसमें क्लियरली हमने आपके साथ शेयर कर रखा है। इस वीडियो में हम निफ्टी का एनालिसिस करने वाले हैं, चार्ट्स पे भी और ऑप्शन चेन पे भी। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं banknifty का कि कैसे इंट्राडे मूव्स देखे, आगे कैसी मार्केट है, क्या डाउन ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। फ्राइडे को एक अच्छा डिसेंट फॉल हमने देखा मोर देन वन परसेंट का, तो आगे भी क्या फॉल कंटिन्यू रहने वाला है, कोई बिगर फॉल आ सकता है मार्केट में, या फिर मार्केट में ये एक नॉर्मल सी करेक्शन थी और मार्केट फिर से बाउंस बैक करके न्यू हाइज लगाएगा। तो डिटेल में सारी चीज़ों की बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करें। बहुत ही परफेक्ट एनालिसिस लाते हैं हम आपके लिए, तो डेली ऐसी वीडियोस आप मिस ना करें, तो उसके लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और हमारा एक free telegram ग्रुप भी है जहां हम आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स देते रहते हैं मार्केट के बारे में, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं, देखते हैं मार्केट में क्या हुआ एग्जैक्टली फ्राइडे को। सो ये देखिए, मॉर्निंग में एक फ्लैट ओपनिंग हुई थी, ना हमने मार्केट में गैप अप ओपनिंग देखी ना gap down, flat market open हुआ था। लेकिन उसके बाद एक कंटिन्यूस अच्छी करेक्शन आई मार्केट में। आप देखिए कंटिन्यूस मार्केट में एक अच्छी करेक्शन आई और जो फर्स्ट मेजर जो हमारा जोन था सपोर्ट का, वहाँ मॉर्निंग में एक बार मार्केट ने सपोर्ट लिया। एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे फोर्टीन फोर एट्टी फाइव से फाइव हंड्रेड, ये हमारा सपोर्ट जोन था जहां मार्केट में मॉर्निंग में सपोर्ट लिया। वहां से बहुत जल्दी बाउंस हो गया और हमें फिर से एक सिक्सटी पॉइंट का बहुत शार्प बाउंस देखने को मिला। काफ़ी वॉलेटाइल था फ्राइडे को मार्केट, बोथ साइड मूव्स देखे और काफ़ी फास्ट मूव्स थे। अगर आप जनरली कैंडल का साइज देखेंगे तो शार्प अच्छी लेंथ की कैंडल बन रही थी। आप देखिए कितनी शार्प कैंडल से लेवल्स ब्रेक हो रहे हैं, देखिए कितनी शार्प कैंडल बन रही है। यहाँ पे भी देखिए तो एक काफ़ी वॉलेटाइल डे था। मूव्स हमने रिट्रेसमेंट मूव भी देखे, एक कंटिन्यूस फॉल भी देखा, एक काफ़ी ओवरऑल फॉल हमें वन परसेंट देखने को मिला, लेकिन बीच बीच में मार्केट रिट्रेस भी हो रहा था। और अल्टीमेटली हमने जो लेवल था फोर्टीन थ्री फिफ्टी, इसके जस्ट अबव सपोर्ट लेके बाउंस आया फिर से और ऑलमोस्ट लेवल के पास ही हम क्लोज हो गए। एक डिसेंट फॉल तो हमने मार्केट में ज़रूर देखा, लेकिन अगर आप ओवरऑल देखेंगे क्या बहुत बड़ी कोई करेक्शन आई है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है मार्केट में कि मेजर कोई लेवल मार्केट ने ब्रेक कर दिया है या कोई बहुत सडन फॉल आया। नॉर्मल एक डिसेंट वन परसेंट की करेक्शन आई है जो मार्केट हम नॉर्मली देखते हैं। लेकिन अपर साइड भी बिल्कुल मार्केट ज़रूर स्ट्रगल कर रहा है एंड फोर्टीन सिक्स थर्टी के आसपास हमें बार बार काफ़ी मेजर रेजिस्टेंस दिख रही है मार्केट में।
इस लेवल के पास मार्केट बार बार रुक जाता है और यहाँ से हमें फॉल देखने को मिलता है। तो जो हो सकता है कि थोड़ा टाइम हमें मार्केट जो लाइफ टाइम हाई है वो इतनी जल्दी वापस कैचअप ना करे, इतनी जल्दी उस लेवल को दोबारा ब्रेक ना करे। पिछला वीक और या आपने 10-15 डेज देखे होंगे तो हमें डेली न्यू एक लाइफ टाइम हाई देखने को मिल रहा था निफ्टी में, लेकिन अब हो सकता है मार्केट ने थोड़े टाइम के लिए यहाँ टॉप ज़रूर बना लिया हो। थोड़ा सा इन लेवल को ध्यान रखिए। मैक्सिमम हमने पहले भी आपको बताया था कि 14700 पे एक हमें मैक्सिमम रेजिस्टेंस दिखती है, तो अभी भी अगर अपसाइड आता है तो 14700 के आसपास हमें एक मेजर मार्केट में रेजिस्टेंस दिखेगी और हो सकता है मार्केट उसी के आसपास ही अपना टॉप अभी बना के रखे, उसे हम बहुत जल्दी ब्रेक ना करें। लोअर साइड के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल है, अपर साइड हमने देख लिया, नॉर्मल सी करेक्शन आ सकती है, लेवल्स को फॉलो करेंगे तो इंट्राडे आपको इजीली ट्रेड्स मिल जाएंगे। कोई सिंगल साइड डायरेक्शन नहीं बनानी है अभी आपको कि कोई सडन फॉल आने वाला है या बहुत शार्प अप मूव आएगा, दोनों ही एक्सपेक्टेड नहीं है मार्केट में। और डाउन ट्रेंड के लिए जो फर्स्ट मेजर इंपॉर्टेंट लेवल है वो है 14350। फ्राइडे को अगर देखेंगे उससे जस्ट अबव हमने सपोर्ट लिया, अभी एक काफ़ी अच्छा मेजर जो इमीडिएट सपोर्ट है वो वहाँ पे दिख रहा है निफ्टी में, और देखना पड़ेगा निफ्टी उसे होल्ड करता है या नहीं। इमीडिएट एक बहुत अच्छा सपोर्ट है 14350। अगर आप डेली टाइम फ्रेम पे सुपर ट्रेंड को अप्लाई करेंगे तो आपको भी एग्जैक्टली उसी के पास ही वो सपोर्ट दिखाई देगा और वहाँ पे काफ़ी अच्छा डिसेंट मेजर सपोर्ट है मार्केट में। उसके बाद बिलो लेवल भी ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा दूर है। उसके बाद जो नेक्स्ट लेवल है वो है 14200 एंड उसके बाद 14050। तो हर 150 पॉइंट पे एक अच्छा डिसेंट सपोर्ट है निफ्टी के पास, तो इसीलिए हमें कोई एक मेजर फॉल देखने को नहीं मिल रहा, डिसेंट फॉल देखने को मिल सकते हैं। और ये एक दिन में एक्सपेक्टेड नहीं है, सिंगल डे में आपको 5-6% का फॉल मिलेगा। ऐसे अपने ट्रेड्स बिल्कुल मत बनाएं। आउट ऑफ द मनी तो मैं वैसे भी आपको एडवाइस नहीं करता हूं कि आउट ऑफ द मनी आप पोजीशन बनाएं। मोस्टली कोशिश करें एट द मनी और लेवल्स के अकॉर्डिंग ट्रेड्स कीजिए तो आपको इंट्राडे में बेनिफिट होगा। अभी तक भी हम मेजर फॉल की बात नहीं कर रहे हैं लेवल पे, हर 150 पॉइंट पे एक अच्छा डिसेंट सपोर्ट है। और जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट मेजर लेवल है, जो जब तक ब्रेक नहीं हो रहा है तब तक हम मेजर करेक्शन की बात नहीं करेंगे, वो है 13,800। वो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट मैक्सिमम वहाँ पे हमें सपोर्ट दिखता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा। हाँ, वो ब्रेक अगर हुआ मार्केट में तो हम बिगर फॉल्स देखेंगे, अच्छी मार्केट, उसके बाद एक क्लियर कट बहुत शार्प फॉल देखने को मिल सकता है। लेकिन जब तक वो ब्रेक नहीं हो रहा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा कोई सडन क्रैश या फॉल हमें देखने को नहीं मिलने वाला है। आप अपने इंट्राडे लेवल्स पे वर्क कर सकते हैं। मेजर लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं, इनके मिड में इंट्राडे लेवल्स क्या होंगे वो मैं बता देता हूँ। मेजर क्रैश, मेजर फॉल के लिए जो अभी भी है वो लेवल बहुत ज़्यादा दूर है, तो इतनी कोई टेंशन की बात नहीं है। 13,800 अभी काफ़ी ज़्यादा 600 पॉइंट्स अवे है, तो आराम से आप अपने पोजीशंस को होल्ड कर सकते हैं अपने इंट्राडे लेवल्स के अकॉर्डिंग। इंट्राडे लेवल्स क्या है वो जान लेते हैं, क्योंकि इंट्राडे में मंडे को हमें वही हेल्प करेंगे। तो 14,350 पे एक अच्छा डिसेंट सपोर्ट है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि ये हमारा एक मेजर लेवल भी है, इंट्राडे भी हमारा नेक्स्ट सपोर्ट यहीं पे है। तो 14,350 पे एक अच्छा डिसेंट सपोर्ट है और मार्केट को हमें यहाँ पे सपोर्ट लेते हुए देखना चाहिए। ठीक है, तो मंडे को एक्सपेक्टेड अगर मार्केट डाउन साइड भी आती है तो 14,350 पे उसको एक अच्छा सपोर्ट मिलेगा। उसके बाद लोअर अगर इसे ब्रेक करती है तो इंट्राडे नेक्स्ट लेवल होगा 14,270 एंड फिर 14,200 जो फिर से एक मेजर लेवल आ जाता है। तो ये दो हमारे मेजर लेवल्स हैं एंड 14,270 हमारा नेक्स्ट इंट्राडे सपोर्ट लेवल है। तो ये हमारे इंट्राडे के तीन सपोर्ट लेवल हो चुके हैं। रेजिस्टेंस कहाँ मिलेगी? अगर देखिए लोअर साइड ओपन होते हैं तो 14,430 एज अ रेजिस्टेंस का वर्क करेगा और अगर अबव ओपन होंगे तो ये भी एज अ सपोर्ट बन जाएगा मार्केट में। ठीक है, इसके अबव जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो एक जोन है 14,485 से 14,500। इस जोन में अब मार्केट को रेजिस्टेंस मिलने वाली है और काफ़ी अच्छा साइकोलॉजिकल लेवल भी है 14,500 और मार्केट यहाँ पे एक डिसेंट रेजिस्टेंस है मार्केट में। और उसके बाद 14,560 एंड 14,630। तो होप आपको क्लियरली इंट्राडे लेवल्स भी समझ आए होंगे। लेकिन हाँ, हमने बताया कि आपको इतनी जल्दी दोबारा लाइफ टाइम हाई भी शायद देखने को ना मिले। 14,700 के आसपास काफ़ी अच्छी रेजिस्टेंस है मार्केट में। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारे इंट्राडे लेवल्स हो गए और मेजर लेवल्स भी मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर दिया। फिर से एक बार रिकैप कर देता हूँ रेजिस्टेंस का, 14,485 से 14,500, उसके बाद 14,560 एंड 14,630 इंट्राडे रेजिस्टेंस लेवल है। सपोर्ट आपको मिलेगा उसके बाद 14,270 एंड फिर फाइनली हमें 14,200, ये काफ़ी अच्छा नेक्स्ट मेजर सपोर्ट होगा अगर हम यहाँ तक भी आते हैं तो। ठीक है, मेजर लेवल्स हैं ये, तो आपको इनके अकॉर्डिंग अपना सेटअप बनाना है। तो निफ्टी का चार्ट पे एनालिसिस हो गया, क्लियर कट होप आपको एक व्यू पॉइंट मिला होगा। कोई भी क्वेरी है निफ्टी से रिलेटेड या कोई भी स्टॉक है आपको जिसके बारे में क्वेरी करनी है, आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, वहाँ मैं आपको उसका रिवर्ट कर दूंगा कि क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स है, कैसी डायरेक्शनल व्यू दिख रही है अभी मार्केट में उस स्टॉक के बारे में, तो आप वो पूछ सकते हैं फ्रीली कमेंट में, मैं वहाँ आपको रिप्लाई कर दूंगा। या आप कोई पोजीशन कैरी कर रहे हैं तो उसके बारे में भी क्वेरी कर सकते हैं। तो ये हो गया निफ्टी का चार्ट्स पे एनालिसिस। ऑप्शन चेन और देख लेते हैं कि वहाँ कोई व्यू पॉइंट मिल रहा है क्या मार्केट में। ऑप्शन चेन में 14,500 पे एक अच्छी रेजिस्टेंस बनी हुई है मार्केट में, 28 लाख पोजीशंस। पुट साइड देखेंगे तो 17 लाख। तो ऑप्शन चेन में एक डिसेंट रेजिस्टेंस अभी मार्केट में 14,500 पे बना दी है ज़रूर। एक अच्छा इंट्राडे, इंट्राडे काफ़ी अच्छा हुआ ही ऐड हुआ है 19 लाख पोजीशंस का। तो इमीडिएट 14,500 पे एक अच्छी मार्केट में रेजिस्टेंस हमें दिख रही है एज पर ऑप्शन चेन। लेकिन कोई बहुत मेजर बिल्डअप नहीं है यहाँ पे, क्योंकि ओवरऑल पोजीशन अभी 28 लाख है, इस टाइम 17 लाख है। फ्रेश पोजीशन जैसे ऐड होंगी उसके बाद ये बिल्डअप स्ट्रांग होगा, क्योंकि फ्राइडे को जनरली वीकेंड पे इतनी ज़्यादा पोजीशन बन के कैरी नहीं होती हैं। तो आपको अभी मंडे को और देखना पड़ेगा कि कैसा ओआई डाटा बिल्डअप हो रहा है। अभी के अकॉर्डिंग एक डिसेंट रेजिस्टेंस बना रहे हैं 14,500 पे। सपोर्ट 14,400 पे नहीं दिख रहा है, ऑलमोस्ट सिमिलर पोजीशन है, 2 लाख का गैप है, तो 14,400 पे कोई मेजर सपोर्ट नहीं है। उसके बाद जो मेजर सपोर्ट आ रहा है वो आ रहा है 14,300 पे। 14,300 पे एक अच्छा सपोर्ट आ रहा है क्योंकि फिर से हमें 10 लाख का गैप मिल जाता है, तो सपोर्ट 14,300 पे दिखा रही है market as per option chain. और कोई ऐसा शॉकिंग डाटा नहीं है कि लग रहा है मार्केट में कोई सडन फॉल आने वाला है, नॉर्मल सी डिसेंट फॉल ही आएगा, अगर आएगा तो बहुत मेजर करेक्शन एक्सपेक्टेड नहीं है अभी मार्केट में, जब तक 13,800 लेवल ब्रेक नहीं हो रहा, और वो बहुत अवे है, तो इसके लिए हमने मिड में भी आपको लेवल्स दिए हुए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये था आज का ओवरऑल एनालिसिस निफ्टी का। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कोई भी क्वेरीज होती है आप फ्रीली कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.